और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, आज समाजवादी पार्टी से जुड़ सकते हैं इमरान मसूद। लखनऊ पहुंच गए इमरान मसूद। आज समाजवादी पार्टी में इमरान मसूद शामिल हो सकते हैं, ऑफिशियल एंट्री उनकी हो सकती है क्योंकि कांग्रेस पार्टी से उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और लगातार यही कहा जा रहा था कि इमरान मसूद समाजवादी पार्टी में शामिल होंगे। और अब यह खबर सामने आई है कि इमरान मसूद लखनऊ पहुंच चुके हैं और क्या अब देखना यह है कि अखिलेश यादव की मौजूदगी में पार्टी में वो शामिल होंगे, क्योंकि आज वो समाजवादी पार्टी में ऑफिशियल तौर पर जुड़ जाएंगे। कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद इमरान मसूद अब लखनऊ पहुंच चुके हैं और आज समाजवादी पार्टी का दामन थाम सकते हैं। चलिए इस खबर पे और ज्यादा अपडेट के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी अमित का। अमित, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है?
देखिए, इमरान मसूद जो हैं इस वक्त लखनऊ एयरपोर्ट पे हैं और वो जस्ट लखनऊ लैंड किए हैं। बताया जा रहा है कि वो दिल्ली से लखनऊ पहुंचे हैं और, और ये बताया जा रहा है कि आज इमरान मसूद ऑफिशियली समाजवादी पार्टी में ज्वाइन कर सकते हैं। अखिलेश यादव एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं और उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अनाउंसमेंट किया जाएगा जो सहारनपुर से कांग्रेस के पूर्व नेता, कांग्रेस के बड़े चेहरे जो थे, आज समाजवादी पार्टी में ज्वाइन कर सकते हैं। जी
अमित, लेकिन एक हम देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में और भी पार्टियां हैं, लेकिन बीजेपी छोड़कर अगर कोई आ रहा है, कांग्रेस छोड़कर अगर कोई और है, तो हम देख रहे हैं कि लगातार सबकी पसंदीदा पार्टी जो है वो समाजवादी पार्टी ही यहां पर बनी हुई। तो बड़ी खबर हम अपने दर्शकों को लगातार बता रहे हैं कि किस तरह से इमरान मसूद अब आज लखनऊ पहुंचे हुए हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस वहां पे की जाएगी। ऑफिशियल उनकी एंट्री समाजवादी पार्टी में आज हो जाएगी। तो समाजवादी पार्टी का दामन आज इमरान मसूद यहां पर वो थाम लेंगे और जिस तरह से जोड़ तोड़ की राजनीति यूपी की सियासत में देखने को मिल रही है, उससे उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 बहुत दिलचस्प होता जा रहा है। कल बीजेपी की तरफ से स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस्तीफा दिया था, समाजवादी पार्टी का दामन यहां पर थाम लिया था, उनके साथ कई विधायकों ने भी इस्तीफा दिया था। अभी ये जोड़ तोड़ दल बदल की राजनीति कहां जाकर थमेगी, ये देखने वाली बात होगी। खबर हम आपको बता भी रहे हैं कि किस तरह से अब इमरान मसूद भी समाजवादी पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। इससे कितना फायदा होगा समाजवादी पार्टी को चुनावों में, यह भी देखने वाली बात यहां पर होगी। लेकिन जो खबर अभी सामने आ रही है उसके मुताबिक इमरान मसूद लखनऊ पहुंच चुके हैं। अखिलेश यादव हो सकता है उनकी मौजूदगी में वो ऑफिशियल तौर पर समाजवादी पार्टी का दामन थाम लेंगे।
तो प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक के मामले में शिरोमणि अकाली दल के नेता बिक्रम सिंह मजीठिया ने पंजाब सरकार और मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी पर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री की हत्या के लिए बड़ी साजिश रची गई थी और साजिश में पंजाब सरकार के बड़े अधिकारियों के भी शामिल होने का आरोप लगाया। साथ ही उन्होंने कहा कि यह सब प्लानिंग सीएम के घर पर बैठकर की गई है। मजीठिया ने प्रधानमंत्री के काफिले के सामने प्रदर्शनकारियों के आ जाने पर पंजाब पुलिस पर भी सवाल उठाए और मुख्यमंत्री के लिए रूट खाली करने और प्रधानमंत्री के काफिले के गुजरने के दौरान जरूरी इंतजाम नहीं किए जाने का भी आरोप लगाया।